नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Navdeep Sir के साथ Adda247 के एसएससी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज है भारतीय नौसेना दिवस। 4 दिसंबर 1971 को भारतीय सेना और भारतीय नौसेना ने अपने शौर्य और पराक्रम का कुछ इस कदर परिचय दिया कि indian navy ने तो कराची का पूरा नेवी का बेस ही उड़ा दिया था। दोस्तों, ये बात उस जंग की है जिस जंग को छेड़ा Pakistan ने, लेकिन उसे खत्म किया भारत ने। भारत वह देश है जो कभी भी जंग शुरुआत करने में यकीन नहीं रखता, लेकिन अगर भारत को किसी ने छेड़ा तो भारत कभी किसी को छोड़ता नहीं। ये बात Pakistan से बेहतर समझेगा कौन। बात है 4 दिसंबर 1971 की, जब बांग्लादेश लिबरेशन वॉर चल रहा था, यानी कि बांग्लादेश के साथ एक युद्ध पूर्वी Pakistan और पश्चिमी Pakistan का चल रहा था, जिसमें पश्चिमी Pakistan और पूर्वी Pakistan के बीच बहुत ही बड़ी टसल थी। वैसे तो इस टसल के बारे में हम थोड़ा सा आपको पहले बताना चाहेंगे और इस टसल के बारे में बता करके फिर आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना चाहेंगे। अगर हम लोग इसके पहले indian navy day पर थोड़ा सा प्रकाश डालें तो भारत की नेवी की स्थापना तो सत्रह सौ सड़सठ में हुई थी। सत्रह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना के समय पर इसे रॉयल indian navy के नाम से जाना जाता था, जिसे रॉयल इंडियन मरीन नेवी भी कहा गया। बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय नेवी, भारत की नेवी और Pakistan की नेवी रॉयल indian navy से बनी और रॉयल indian navy से ये दो पार्ट बटने के बाद Pakistan, जो कि वेस्ट में भी था ईस्ट में भी था, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर तक ईस्ट Pakistan रहा। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब भारत और Pakistan के बीच जंग छिड़ी तो बांग्लादेश आजाद हो गया, पूर्वी Pakistan का हिस्सा पश्चिमी Pakistan की गिरफ्त से पूरी तरह फ्री हो गया और 4 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को भारतीय नौसेना ने किया कुछ ऐसा कि Pakistan के होश उड़ गए। दोस्तों, इस history को भी जानेंगे, पर फिलहाल नौसेना दिवस 4 दिसंबर को आज जो हमारी नौसेना अपने इस पूरे पावर को डेमोन्स्ट्रेट कर रही है, जिस जगह से डेमोन्स्ट्रेट कर रही है, वो जगह अपने आप में बड़ी खास है। भारतीय नौसेना के दिवस को मनाते हैं हम 4 दिसंबर को। भारतीय नौसेना का दिवस मनाने के साथ-साथ भारतीय नौसेना का जनक या भारतीय नौसेना का पिता माना जाता है छत्रपति शिवाजी महाराज को। छत्रपति शिवाजी महाराज अपने आप में बहुत बड़े आइकन हैं। सन 1660 के आसपास उन्होंने एक दुर्ग बनाया था जो कि मुंबई से लगभग साढ़े पाँच सौ किलोमीटर दूर और गोवा से लगभग 135 किलोमीटर दूर है और ये अरब सागर में स्थित है। और इस दुर्ग को अगर आप देखें तो ये एक छोटा सा द्वीप है, लेकिन छोटे से द्वीप में भी इतने बड़े से किले का निर्माण किया है।
भारतीय नौसेना वास्तविकता में इस समय पर जो अपने पावर को डेमोन्स्ट्रेट कर रही है वो इस सिंधुदुर्ग से कर रही है। और दोस्तों, ये नौसेना दिवस का आयोजन सिंधुदुर्ग किले में किया जा रहा है। आज तिरपनवां नौसेना दिवस है सन 2023 में, और तीनों सेनाएं अपने प्रमुख औपचारिक कार्यक्रम अब दिल्ली के बाहर आयोजित करने लगी हैं। जैसा कि हम लोग हमेशा से देखते आ रहे हैं कि इसके पहले 2022 में विशाखापट्टनम में indian navy ने इन सभी कार्यक्रमों को आयोजित किया था। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने यहां एक बात कही और वो बात अपने आप में काफी ग्रेविटी रखती है, जलमेव यस्य बलमेव तस्य। इसका मतलब यह है कि जल में जिस तरह उसी तरह हम बल से निकल करके बाहर आएंगे। प्रधानमंत्री मोदी जब सिंधुदुर्ग पहुंचेंगे तो सिंधुदुर्ग के तारकरली समुद्र तट से जो भी युद्धपोत हैं, पनडुब्बी हैं, विमान हैं और विशेष बल यानी कि indian navy के स्पेशल फोर्सेस को हम कहते हैं मरीन कमांडोज या मार्कोज, उन मार्कोज के डेमोन्स्ट्रेट किए जा रहे पावर से भी रूबरू होंगे। ये प्रधानमंत्री मोदी की एक खास बात है जो हमेशा से उन्हें सैनिकों के और हमारे देश की सेनाओं के करीब लाती है। ये एक विशेषता है प्रधानमंत्री मोदी की। दोस्तों, थोड़ी सी और चर्चा को अगर हम आगे बढ़ाएं तो हम पाते हैं कि भारतीय नौसेना की इस बार की जो थीम है वह थीम रखी गई है operational efficiency, readiness and mission accomplishment in the maritime domain. लेकिन यहां एक फोटो छत्रपति शिवाजी महाराज की भी है। छत्रपति शिवाजी महाराज को भारतीय नौसेना का पिता कहा जाता है। 1674 के आसपास जब इन्होंने अपना राज्याभिषेक कराया था, राज्याभिषेक कराने के समय पर इन्होंने अपनी नौसेना की पावर को लोगों को दिखाया और नौसेना की पावर इतनी थी कि उस समय पर भारत में आए हुए अन्य यूरोपीय पावर्स को इन्होंने समेट करके रख दिया था। पुर्तगाली भी, पुर्तगालियों के अलावा डच भी, डच के अलावा ब्रिटिश, फ्रेंच, डेन्स सब भारत पहुंच चुके थे। और सन 1674 के आसपास मराठा साम्राज्य को और बेहतर तरीके से मजबूत बनाने में छत्रपति शिवाजी महाराज द्वारा स्थापित की गई नेवी का बहुत बड़ा योगदान है। इस योगदान को हम कैसे भूल सकते हैं? आगे बढ़ें तो हम पाते हैं कि आखिर ऑपरेशन त्रिशूल है क्या। तो दोस्तों, बात है पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान की। भारत के उत्तर पूर्व में जो पाकिस्तान दिखता है आपको, भारत के पश्चिमी हिस्से में जो पाकिस्तान दिखता है आपको, ये अलग-अलग नामों से देखते थे। जैसे भारत के पूर्वी हिस्से में जो आज का बांग्लादेश है वो 1947 में आज़ादी के बाद पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। और जो हमारे भारत का वह हिस्सा जो कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का था, वह पश्चिमी पाकिस्तान के रूप में उभर करके सामने आया। पश्चिमी पाकिस्तान अपने नस्लवादी टिप्पणियों के कारण हमेशा से पूर्वी पाकिस्तान से अलग रहा। भाषा का विभेद भी एक बहुत बड़ा कारण बना और लिंग्विस्टिक बैरियर्स हमेशा से बड़े कारण रहे हैं किन्हीं भी दो जगहों को एक साथ में रखने के लिए। दोस्तों, जब लगातार पश्चिमी पाकिस्तान का अत्याचार पूर्वी पाकिस्तान के ऊपर बढ़ता रहा तो अंततः भारतीय सेनाओं ने इंटरवीन किया और भारतीय सेनाओं के उस इंटरवेंशन में थल सेना, वायुसेना, जल सेना, तीनों सेनाओं का संयुक्त रूप से सामने आना ही पाकिस्तान की हार का मुख्य कारण बना। तो बात यह कि वेस्टर्न पाकिस्तान से जितना भी सप्लाई ईस्टर्न पाकिस्तान की तरफ आ रहा था, चाहे वो मिलिट्री की सप्लाई हो, राशन की सप्लाई हो या आर्म्स की सप्लाई हो, उन सभी को रोकने की जरूरत भी थी। और उन सभी को रोकने के लिए हमारे देश की नौसेना ने कुछ खास काम किए और दोस्तों उन्हीं खास कामों को हम लोग थोड़ा सा समझ सकते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि कराची का नेवल बेस मुंबई के नेवल बेस से काफी दूरी पर नहीं है। आप पाएंगे कि अरब सागर में ही दोनों के दोनों तट हैं और ये अरब सागर के दोनों के दोनों तट आराम से कराची को टच कर सकते हैं। पाकिस्तान के एयरफोर्स ने 3 दिसंबर को भारत के अन्य जगहों पर या अलग-अलग जगहों पर एयर स्ट्राइक किया। उनके एयर स्ट्राइक करने के बाद 4 दिसंबर को इंडिया ने वॉर डिक्लेयर कर दिया। इंडिया के वॉर डिक्लेयर करने के बाद ही भारत की नौसेना पूरी तरह से तैयार थी। ऑपरेशन चंगेज खान जो पाकिस्तान द्वारा चलाया जा रहा था, उसी के जवाब में भारतीय नौसेना ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया जिसका नाम था ऑपरेशन ट्राइडेंट। हिंदी में इसे ऑपरेशन त्रिशूल कहते हैं, जो कि भगवान शिव का एक मुख्य अस्त्र है। भगवान शिव के मुख्य अस्त्र के नाम पर यह जो ऑपरेशन त्रिशूल लॉन्च किया गया, इसने जा करके सीधे पाकिस्तान के कराची नेवल बेस पर ही हमला कर दिया और कराची के बंदरगाह को ऑलमोस्ट तहस नहस करते हुए वहां के बहुत सारे शिप को डुबो दिया। इस शिप को डुबोने के बाद दिसंबर 16 में ढाका में लगभग शाम को 5 बजे यानी शाम को 4:55 पर भारतीय नौसेना, वायुसेना और थल सेना के सामने पाकिस्तान सरेंडर कर देता है। देखो दोस्तों, कोमोडोर हुआ करते थे कोमोडोर केपी गोपाल राव, ये कमांडर हुआ करते थे आईएनएस किल्टन के, आईएनएस कच्चल के, और ये पाकिस्तानी शिप्स पर हमला करने के लिए जिम्मेदार हैं। दोस्तों 4 दिसंबर 1971 माना जाता है कि इन्हें कालांतर में चल करके भारत के बहुत ही बड़े युद्ध के समय के सैन्य सम्मान से सम्मानित किया गया था। और युद्ध के समय में जो सैन्य सम्मान होता है उसे आप लोग जानते ही हैं। जैसे कैप्टन महेंद्र नाथ मुल्ला की हम लोग चर्चा करते हैं, वो महावीर चक्र से सम्मानित थे। वैसे ही इस तरह से कई सारे ऑफिसर्स और कई सारे हमारे नेवी के जवानों ने मिल करके भारत की अस्मिता की रक्षा की। दोस्तों ये जो मैप आप देख पा रहे हैं, इसमें आप पाएंगे कि यह भारत का हिस्सा है और भारत के हिस्से में यहाँ द्वारका यानी काठियावाड़ का हिस्सा और नीचे की तरफ मुंबई। मुंबई से आईएनएस किल्टन ने हमला करते हुए पीएनएस खैबर को, एमवी वीनस चैलेंजर को और पीएनएस मुखाफिज को, इन सबको डुबोते हुए कराची को ही उड़ा दिया। और 4 और 5 दिसंबर 1971 को तो Pakistan समझ ही नहीं पाया कि आखिर उनके साथ हो क्या रहा है और अंततः एक हिस्टोरिक नेवल विक्ट्री हुई इस ऑपरेशन त्रिशूल की वजह से ही। भारतीय नौसेना ना कि ऑपरेशन त्रिशूल बल्कि 4 दिसंबर 1971 के अलावा भी कई सारे ऑपरेशंस में इन्वॉल्व रही है, जिनमें से ऑपरेशन किए गए और ऑपरेशन से मालदीव से लोगों को बाहर निकाला गया। ऑपरेशन मालदीव से लोगों को बाहर निकालने के लिए 1988 में किया गया। आप कमेंट करके बताएंगे कि ऑपरेशन का नाम क्या है। ऑपरेशन सफेद सागर चलाया गया हमारे एयरफोर्स द्वारा। जब हमारी एयरफोर्स कारगिल में ऑपरेट कर रही थी उस समय पर indian navy ने भी एक ऑपरेशन तलवार चलाया हुआ था जो कि समुद्री सीमाओं पर Pakistan को बांधने का काम कर रहा था। और साथ ही साथ जब ऑपरेशन राहत चलाया गया indian navy द्वारा, तो वह सन 2004 में जब indian navy द्वारा सुनामी से पीड़ित लोगों को सही बचाव करके बाहर निकाला गया चेन्नई में। बहुत सारे ऑपरेशंस हैं जिन ऑपरेशंस को करने के लिए हमारी indian navy जानी जाती है और अपने ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज के लिए indian navy का तो कोई सानी ही नहीं। indian navy की रैंक्स भी ऐसी हैं और मैं व्यक्तिगत तौर पर भारतीय नौसेना को इतना ज़्यादा पसंद करता हूं कि मैं तो जाना भी चाहता था। बहरहाल कुछ कारणों की वजह से अंततः ना पहुंच पाना भी मेरे लिए हमेशा एक रिग्रेट के रूप में शामिल रहेगा। दोस्तों, भारतीय नौसेना को आइए सलाम करें इस विशेष दिवस पर। भारतीय नौसेना के इस समय पर जो कमांडर इन चीफ हैं, यानी कि भारत की तीनों सेनाओं के कमांडर इन चीफ तो राष्ट्रपति होते हैं, लेकिन भारत के नौसेना के इस समय पर चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं हरि कुमार जी। आप सभी लोग जानते हैं एडमिरल हरि कुमार जी को। अब आपसे एक क्वेश्चन है कि ये बताएं भारतीय नौसेना के पहले एडमिरल कौन हुआ करते थे? ये आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। और साथ ही साथ मैं आप सभी लोगों को नौसेना दिवस की एक बार फिर से बधाई देना चाहता हूं। भारतीय नौसेना दिवस के अवसर पर सभी जांबाज नौसैनिकों को हार्दिक बधाई। अदम्य साहस व शौर्य से समुद्री सरहदों की रक्षा करने वाले नौसैनिकों को हम सलाम करते हैं। और मैं हमेशा कुमार विश्वास जी की वो लाइंस दोहरा पाने से अपने आप को रोक नहीं पाता। लिख चुकी है विधि तुम्हारी वीरता के पुण्य लेखे, विदय विजय के उद्घोष गीता के कथन तुमको नमन है। राखियों की प्रतीक्षा से दूर दानव की व्यथाओं, देश हित प्रतिबद्ध यौवन के सपन तुमको नमन है। बहन के विश्वास, भाई के सखा, कुल के दीपक, पिता के व्रत के फलित माँ के नयन तुमको नमन है। कंचनी मन चंदनी तन आह आंसू प्यार सपने, राष्ट्र के हित कर गए सब कुछ हवन तुमको नमन है। तो नौसैनिकों को सलाम है और नौसैनिकों को हम अपनी तरफ से श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं जिन्होंने भी हमारे देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। भारतीय नौसेना की दक्षिणी कमान कहाँ है, यह आपके लिए प्रश्न होगा। और दोस्तों, हमारे पूरे अड्डा 24/7 पर अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं और आप उस पर डिस्काउंट चाहते हैं तो ये कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि है वाई टू सिक्स थ्री, और कोई भी टेस्ट सीरीज या बुक को परचेज करने के लिए वाई टू सिक्स थ्री एस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों शेयर कीजिए, लाइक करना बिल्कुल मत भीज-, भूलिए इस वीडियो को, और अपने सभी दोस्तों के पास पहुंचा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय हो भारत की नौसेना की। और इसका मोटो शं नो वरुण, may the lord of water be auspicious unto us. जय हिंद।